Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा 12 अर्थशास्त्र का जो इंपॉर्टेंट चैप्टर हम देख रहे हैं, आय और रोजगार का निर्धारण, उसका सबसे मेन पॉइंट आज हम देखने जा रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे सेंट्रल पॉइंट जो है, सबसे सेंट्रल टॉपिक जो है, आय तथा रोजगार में संतुलन, यानी कैसे समग्र मांग समग्र पूर्ति के बराबर होती है और आय और रोजगार का निर्धारण होता है। इस पॉइंट को हम आज के सेशन में देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। पर इससे पहले कि हम सेशन स्टार्ट करें, एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन और आपको ध्यान रखनी है, और वो इंफॉर्मेशन ये है कि Magnet Brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप कक्षा 6 से 12 तक की सारी शिक्षा हिंदी माध्यम में निःशुल्क ले सकते हैं। आप किसी स्टेट बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या आप सीबीएसई बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो, आपकी सारी की सारी शिक्षा Magnet Brains hindi पर बिल्कुल निःशुल्क हो सकती है। यहाँ कोई 10-20% चैप्टर कवर करने के बाद किसी पेड सब्सक्रिप्शन के लिए नहीं बोला जाएगा। पूरी की पूरी शिक्षा एकमात्र अगर कोई प्लेटफॉर्म फ्री में प्रोवाइड करेगा आपको तो वो है Magnet Brains hindi. तो बने रहिए Magnet Brains hindi के साथ और आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन। अब देखिए, जो हमारा टॉपिक है यानी कैसे आप आय और रोजगार का संतुलन स्थापित करेंगे, उससे पहले इंपॉर्टेंट जानकारी आपको ये होनी चाहिए कि रोजगार और बेरोजगारी का मतलब क्या है इकोनॉमी में। फिर हम एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई से पूर्ण रोजगार की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले थोड़ा रोजगार और बेरोजगारी पे चर्चा करते हैं, जो इस चैप्टर का एक इंपॉर्टेंट बिंदु है। तो इसमें एक पॉइंट आता है अनैच्छिक बेरोजगारी, जिसको बोलते हैं इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट। अब अनैच्छिक बेरोजगारी क्या है कि जब आप प्रिवेलिंग वेज रेट पे दी गई मजदूरी दर पर काम करने के लिए तैयार हैं, पर आपको रोजगार उसके बाद भी नहीं मिल रहा है। देखिए, एक ऐसा भी होता है कि आपको लगता है कि नहीं नहीं हमको तो एक नहीं एक करोड़ रुपए मिलने चाहिए, नहीं तो हम रोजगार नहीं करेंगे, काम नहीं करेंगे, वो अलग बात है। दैट इज वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट, वो ऐच्छिक बेरोजगारी है। अनैच्छिक बेरोजगारी का मतलब यह है कि आप दी हुई वेज रेट पे काम करने को तैयार हैं, पर आपको उसके लिए रोजगार नहीं मिल रहा। तो अर्थशास्त्र की दृष्टि से जब कार्य करने में सक्षम एवं मजदूरी की प्रचलित दर पर कार्य करने के इच्छुक व्यक्तियों को रोजगार प्राप्त नहीं होता तो उसे बेरोजगार कहा जाता है और इस स्थिति को अनैच्छिक बेरोजगारी कही जाती है। यानी वो दी हुई मजदूरी दर पर कार्य करना चाह रहा है पर उसे रोजगार नहीं मिल रहा। फिर कंडीशन आती है कि पूर्ण रोजगार की स्थिति क्या है, जिसको हमें देखना है, फुल एम्प्लॉयमेंट किसको कहते हैं। तो शाब्दिक अर्थ में पूर्ण रोजगार एक ऐसी अवस्था है जिसके अंतर्गत कोई भी व्यक्ति बेरोजगार नहीं रहता। अच्छा, व्यक्ति के साथ साथ एक और बात का ध्यान रखिएगा, वो होता है उत्पादन के साधन, ठीक, लैंड, लेबर, कैपिटल, इंटरप्रेन्योरशिप, यानी कि श्रम, भूमि, पूंजी और निवेशक, इसकी चर्चा मैं आगे करूंगा। ये भी नहीं बेरोजगार रहते, मतलब जो उत्पादन के जितने साधन हैं वो मैक्सिमम स्तर पर उनका इस्तेमाल किया जाता है और कोई व्यक्ति यहां पे बेरोजगार नहीं रहता। हालांकि ये औपचारिक धारणा है क्योंकि पूर्ण रोजगार के होते हुए भी थोड़ी बहुत बेरोजगारी तो होती है, लोग जानबूझ के भी बेरोजगार रहना चाहते हैं। लेकिन पूर्ण रोजगार का मतलब यह है कि जो व्यक्ति सब काम करना चाह रहे हैं सबको काम मिल रहा है। ये क्या है? पूर्ण रोजगार की स्थिति है। आगे कुछ पॉइंट्स को और देख लीजिए। कीन्स के अनुसार पूर्ण रोजगार प्रभावपूर्ण मांग पर निर्भर करता है और प्रभावपूर्ण मांग दो चीजों पर निर्भर करता है, उपभोग पर कितना व्यय किया जा रहा है और विनियोग पर कितना व्यय किया जा रहा है। हमने समग्र मांग देखा था तो एग्रीगेट डिमांड देखा था, एग्रीगेट डिमांड में क्या देखा था? <coughs> सॉरी, सी प्लस आई, यानी उपभोग व्यय और निवेश व्यय। तो जो आपका ये समग्र मांग है ये डिपेंड करता है कि पूर्ण रोजगार की स्थिति कैसे होगी जब ये टोटल सप्लाई के बराबर होती है। अतः रोजगार में वृद्धि के लिए अथवा बेरोजगारी को दूर करने के लिए या तो उपभोग व्यय में वृद्धि की जानी चाहिए या विनियोग या इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जाना चाहिए। ठीक है, हम वही पॉइंट पर पहुंच रहे हैं, कैसे आय का रोजगार का निर्धारण होगा वही पहुंच रहे हैं। पूर्ण रोजगार को बनाए रखने के लिए देश की मौद्रिक नीति और राजकोषीय नीति को विवेकपूर्ण और सुनियोजित रूप से निर्धारित करके उसका वास्तविक क्रियान्वयन आवश्यक होता है। अब आपको यह भी पता है कि पूर्ण रोजगार की स्थिति बनाए रखने के लिए जरूरी क्या है कि वहां की जो मॉनेटरी पॉलिसी और इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं, राजकोषीय नीति है, उसका सही से इस्तेमाल किया जाए। इस पॉइंट पर हम थोड़े देर बाद आते हैं, बाकी के पॉइंट समझते हैं, तो मैं आपको इस पॉइंट को रिलेट करूंगा वहां से। अब देखिए, पूर्ण रोजगार की स्थिति का अर्थ शून्य बेरोजगारी की स्थिति से नहीं होता। कुछ ऐसे भी रोजगार लोग होते हैं जो जानबूझ के रोजगार नहीं करना चाहते, जैसे अनैच्छिक बेरोजगारी। अब क्या है, सॉरी ऐच्छिक, वॉलेंट्री, अपनी इच्छा से। ऐच्छिक बेरोजगारी वह स्थिति है जिसमें श्रमिक स्वयं प्रचलित मजदूरी दर पर काम करने से इंकार कर देता है। चूंकि श्रमिक अपनी इच्छा से काम स्वीकार नहीं करता, इसलिए इसको ऐच्छिक बेरोजगारी कहते हैं। यहां कोई फोर्स नहीं कर रहा कि आप काम मत करिए, यहां आपको काम मिल रहा है पर आपको लग रहा है कि नहीं मेरी वैल्यू तो इससे ज्यादा है, तो ये ऐच्छिक बेरोजगारी है। प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी क्या है, ये सब एक एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, खास करके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में भी। <clears throat> तो अर्थशास्त्री गार्डनर के अनुसार प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी गतिशील अर्थव्यवस्था में कार्य या नौकरी बदलने के साथ साथ जुड़ी रहती है। जब आप कोई जॉब चेंज करते हैं, उस स्थिति में अगर आपकी नौकरी जाती है तो इसे फ्रिक्शनल कहते हैं, इसे घर्षण बेरोजगारी भी कहा जाता है। मौसमी बेरोजगारी, इसमें आप कह सकते हैं सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट जो है, जिसमें क्या होता है कि एक सीजन में आपको रोजगार मिलेगा, दूसरे सीजन में रोजगार नहीं मिलेगा। गन्ने का सीजन है तो आपको अभी गन्ने के मिल में काम मिल जा रहा है, वरना नहीं मिलेगा। तकनीकी बेरोजगारी, जिसको टेक्निकल अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं, इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए किसी इंडस्ट्री में या फर्म में कोई टेक्निकल चेंज हुआ, उस टेक्निकल चेंज के कारण अगर आपकी नौकरी नहीं आ रही, आपको नया अपग्रेडेशन नहीं मिला, आप काम नहीं कर पा रहे हैं, तो यहां पर आपको तकनीकी बेरोजगारी देखनी पड़ती है। चक्रीय बेरोजगारी को बोलते हैं साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट। जैसे आ, ये आपका क्या है, ये बिजनेस साइकिल है, यहां पर एक बार बूम की स्थिति आती है और फिर एक बार क्या आता है लास्ट में मंदी या रिसेशन आता है। ठीक, तो हो सकता है बूम में आपको अच्छी नौकरी मिल जाए, फिर धीरे धीरे जब मंदी तक पहुंचे तो फिर क्या हो, नौकरी चली जाए। तो इस तरह की जो बेरोजगारी होती है उसकी चक्रीय बेरोजगारी कहते हैं। उद्योगों के उत्पादन के मूल्य में मंदी का वातावरण रहता है और उद्योग किन्हीं कारण से घाटे में चलते हैं तो श्रमिकों को छंटनी की जाती है और इसे चक्रीय बेरोजगारी या साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। अब हम पहुंचेंगे उन पॉइंट्स की तरफ। अच्छा, थोड़ा अंडर एम्प्लॉयमेंट भी देख लेते हैं, तब पूर्ण रोजगार कैसे आता है उसको देखेंगे। अपूर्ण रोजगार उस स्थिति को कहते हैं जब मजदूरी की प्रचलित दर पर कार्य करने के इच्छुक व्यक्तियों को उनके योग्यता के अनुसार रोजगार नहीं प्राप्त होता। मतलब आपको लगेगा कि भाई आपकी तो योग्यता इससे ज्यादा है, आप जैसे सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं और आपको ऑफिस में बैठा के डेटा एंट्री करवाया जाए, तो ये एक तरह से अंडर एम्प्लॉयमेंट होता है। अपूर्ण रोजगार को न्यून या अल्प रोजगार भी कहते हैं। जनसंख्या के आधिक्य के कारण अर्थव्यवस्था में इस प्रकार की स्थिति होती है। अभावी मांग की स्थिति में अपूर्ण रोजगार होती है। अभावी मांग यानी एग्रीगेट डिमांड नीचे आ जाए, इसको क्या कहते हैं उसको भी चर्चा करेंगे।
अब हम आते हैं उस बिंदु के तरफ जहां से इन पॉइंट्स को रिलेट करना है। यानी अभी तक आप देख रहे थे कि अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी की स्थिति पैदा हो रही है, बेरोजगारी आपको दिखाई पड़ रही है, लेकिन इस बेरोजगारी को हटा के जो पूर्ण रोजगार का स्तर है या जो आय और उत्पादन के संतुलन का निर्धारण है वो कैसे किया जाए, बेसिकली इस सेशन में हमको यही देखना था। लेकिन इसके आ, इसका जो इसकी जो भूमिका है वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि अर्थव्यवस्था में रोजगार की कमी भी होती है, बेरोजगारी के विभिन्न विभिन्न प्रकार भी होते हैं, उन प्रकारों के बारे में जान, बारे में भी जानना जरूरी था। अब देखिए, जब कुल मांग कुल पूर्ति के बराबर होती है तो इस पद्धति द्वारा निर्धारण किया जाता है। दो पद्धतियां हैं आय और उत्पादन के निर्धारण की, दो पद्धति हैं। एक एग्रीगेट डिमांड जब एग्रीगेट सप्लाई के बराबर हो, और दूसरी पद्धति की चर्चा दूसरे सेशन में करेंगे जब सेविंग इन्वेस्टमेंट के बराबर हो, यानी निवेश आपके बचत के बराबर हो। तो आज जो हम करने वाले हैं उसमें किस संतुलन से करने वाले हैं, aggregate demand equals to aggregate supply, इस वाले हम पद्धति से करने वाले हैं। कीन्स के अनुसार जब कुल मांग और कुल पूर्ति में समानता रहती है तो आय और रोजगार का संतुलन अवस्था प्राप्त हो जाता है। When aggregate demand is equal to its aggregate supply, इस स्थिति में क्या होता है, आपका क्या हो जाता है, ये आय और रोजगार का पूरा निर्धारण कर लिया जाता है। तो अगर आप देखें इस चीज को तो ये कंडीशन कैसे बनती है, बहुत ही सबसे इंपॉर्टेंट ग्राफ ही है, ग्राफ इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान से समझ लीजिए। इसलिए मैं ग्राफ लेकर नहीं, ग्राफ सामने आपके ड्रॉ कर रहा हूं ताकि आप इजीली इस चीज को समझ सकें। So this is aggregate supply curve, समग्र पूर्ति की चर्चा हम पहले सेशन में कर चुके हैं। This is aggregate demand curve, this is X, this is Y, this is aggregate supply. Aggregate supply को क्या बोलते हैं, जो income के बराबर होती है, जो सी प्लस एस के बराबर होती है। ये एग्रीगेट डिमांड जो किसके बराबर होता है, सी प्लस आई के बराबर होता है। अब ये दोनों जहां पर मिलते हैं ये होती है पूर्ण रोजगार की स्थिति। कभी कभी उसके पहले भी मिल सकते हैं, लेकिन हम मान के चलते हैं कि पूर्ण रोजगार की स्थिति आ चुकी है इकोनॉमी में। ठीक, अब ये बिंदु यहां पर क्या है, aggregate demand is equal to aggregate supply, और यहां पे क्या है, पूर्ण रोजगार की स्थिति, फुल एम्प्लॉयमेंट। ठीक, किस पॉइंट पर, इसी पॉइंट पर पूर्ण रोजगार की स्थिति या आय तथा रोजगार का संतुलन, इसको कुछ भी आप कह सकते हैं। Aggregate demand is equal to aggregate supply, आय तथा रोजगार। यहां आपने क्या लिया, ADAS लिया, यहां आपने income लिया, ठीक, ये जीरो। तो आप क्या कर रहे हैं, आय तथा रोजगार का संतुलन।
ठीक है, ये आय तथा रोजगार का संतुलन है। तो इस ग्राफ को आपको ठीक से बताना है, ठीक है। ये ये बिंदु ई है, तो बिंदु ई पर इस संतुलन की प्राप्ति हुई है जहां समग्र मांग समग्र पूर्ति के बराबर है, ठीक। अब इसमें और भी व्याख्याएं होंगी आगे चल के। कुल मांग उपभोग पर किए वाले समस्त व्यय और निवेश या विनियोग का योग होती है। AD equals to C plus I होता है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अभी हमने इसकी चर्चा की थी, ठीक है। इस प्रकार कुल मांग और C प्लस आई और कुल पूर्ति में उपभोक्ता उत्पादित का अर्जित आय का कुछ भाग उपभोग पर व्यय करता है और कुछ भविष्य के लिए बचाता है। ये समझ तो आपको बात में समझ में आ रही है। तो एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई जहां पर बराबर होगा, एग्रीगेट सप्लाई में आपको पता है कि सेविंग भी रहती है, इसलिए एग्रीगेट डिमांड घटता बढ़ता रहता है, ठीक। जब कुल मांग और कुल पूर्ति के स्तर में समानता होती है तभी संतुलन स्थापित हो पाता है। यहां यह कहा जा रहा है कि देखिए जो एग्रीगेट सप्लाई है वो घटती बढ़ती रहेगी, क्योंकि जितना income होगा उसका कुछ हिस्सा क्या करेगा, आ, कुछ हिस्सा यानी वाई जो होगा ये सी प्लस एस में होता है, यानी कुछ हिस्सा कंजम्पशन होगा, कुछ बचत भी हो सकती है, तो डिमांड पर फर्क पड़ सकता है। लेकिन जहां पर यह फर्क पड़ना सबसे कम हो जाए, जहां एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई के बराबर हो जाए, इस स्तर में ही समानता की प्राप्ति या संतुलन की प्राप्ति होती है। अगर आप इसको टेबल से समझना चाहें तो देखिए, यह है आपका income जीरो से लेके 500, यह है आपका कंजम्पशन या उपभोग, यह है आपकी बचत, यह है आपका निवेश, ये कुल मांग, निवेश और उपभोग को मिला के सी प्लस आई के साथ बनाया गया है, और ये आपकी कुल सप्लाई सी प्लस एस के साथ बनाई गई जो आप देख रहे हैं। और ये अगर आप बिंदु देखें जहां पर कुल मांग कुल पूर्ति के बराबर है 300 वाली, तो ये क्या है, आय तथा रोजगार का संतुलन स्थापित करने वाली बात है, ठीक है। इस टेबल को आप इजीली रख सकते हैं। So aggregate demand is C plus I, so if this is C, this is I, 50 plus 100, 150, 100 plus 100, 200, इस तरह। और aggregate supply C plus S यानी सेविंग और बचत को मिलाकर आपको क्या बन रही है, एग्रीगेट सप्लाई बन रही है। जिस बिंदु पर एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई के बराबर होगी उस बिंदु पर हम मानेंगे कि आय तथा रोजगार का संतुलन हुआ है, पूर्ण रोजगार की प्राप्ति हुई है, ठीक है, फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल इकोनॉमी में आ रहा है। इस स्तर पर यह माना जाता है कि अर्थव्यवस्था में जितने भी तरह के, के उत्पादन के साधन हैं सबको पूर्ण रोजगार स्थापित हो चुका है, सभी अपने मैक्सिमम लिमिट पर काम कर रहे हैं। उत्पादन के साधन कौन कौन से होते हैं? श्रम। देखिए जो इस लेवल पर क्या माना जाएगा, उत्पादन के सभी साधन पूर्ण रूप से काम कर रहे हैं। उत्पादन के साधनों की चर्चा हमने कई बार की है, लेकिन इस सेशन में आप समझते चलिए कि इस इस पॉइंट का मतलब क्या है। तो उत्पादन के जो साधन हैं अपने फुल कैपेसिटी पे काम करेंगे। जो श्रम है, जो पूंजी है जो भूमि है और जो साहसी या निवेशक है, इन सबको पूर्ण रोजगार मिल चुका है। अब इसके बाद ये इस्तेमाल करने के लिए बाकी नहीं बचे हैं। इस बात का जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि तभी हम कहेंगे कि जब इसमें एग्रीगेट डिमांड में बढ़ोतरी हो जाती है तो दिक्कत क्या आती है। तो पहले तो आप पूर्ण रोजगार का निर्धारण समझ लीजिए कि दोनों बिंदु जहां पर बराबर हैं वहां पर ये बिंदु, यहां पर ये पॉइंट निर्धारित हो जाएगा। इससे अनुसूची से स्पष्ट होता है कि आय में वृद्धि होने के साथ साथ कुल मांग और कुल पूर्ति में वृद्धि होगी। कुल मांग और कुल पूर्ति की पूर्ति की मात्रा 300 करोड़ पे समान है, तो यहां पर क्या है, यहां पे संतुलन देखा जा रहा है। तो ये इसलिए आप समझ गए हैं। अब समस्या आती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। होता क्या है कि अगर मान लीजिए कुल मांग और कुल पूर्ति में कोई असंतुलन हो जाए, संतुलन तो आपने देख लिया, पूर्ण रोजगार का निर्धारण भी इस ग्राफ से आप बहुत अच्छे तरह समझ रहे होंगे, इसमें कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, इस तरह आप इसको शो कर सकते हैं। लेकिन समस्या तब आती है जब इसमें कोई असंतुलन होता है, और उसी असंतुलन को मद्देनजर रखते हुए यहां पर एक पॉइंट आपसे कहा गया था जिसकी मैंने बात आपसे कही थी, ठीक है। हम्म, क्या कहा था कि पूर्ण रोजगार को बनाए रखने के लिए देश की मौद्रिक नीति और देश की राजकोषीय नीति को विवेकपूर्ण रूप से ठीक से चलाना पड़ेगा। अब आइए समझते हैं कि इस असंतुलन की स्थिति में क्या होगा, थोड़ा क्रक्स देखते हैं, उपाय और सुधार तो हम अलग सेशन में भी देखेंगे इसको, ठीक है। दो कंडीशन आप लेके चलिए भाई। अगर मान लीजिए, एक तो हमें ये सबको पता है कि अगर AD is equal to AS है तो कोई दिक्कत नहीं है, पूर्ण रोजगार का निर्धारण है, पूर्ण रोजगार का निर्धारण हो गया है। लेकिन पहली सिचुएशन मान लीजिए aggregate demand is greater than aggregate supply हो जाती है, यानी मांग, इसको कहते हैं मांग की अधिकता, ठीक। इस केस में क्या होगा, डिमांड बढ़ रही है, सप्लाई नहीं बढ़ सकती, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि जब एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई पर हो गया तो वहां पूर्ण रोजगार हो गया। जो श्रम है, पूंजी है, जो इसके अलावा श्रम, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, जो ये चारों चीजें हैं, भूमि है, निवेशक है, इन सब का मैक्सिमम यूज किया जा चुका है। अब उनको फुल यूज नहीं किया जा सकता, यानी अब उत्पादन बढ़ाया नहीं जा सकता। तो जब सप्लाई बढ़ाई नहीं जा सकती और मांग बढ़ती चली जाएगी तो यहां क्या होगा, कीमत में वृद्धि, ठीक, उत्पादन स्थिर, उत्पादन तो आप बढ़ा नहीं सकते, तो महंगाई की स्थिति आप या मुद्रा स्फीति देख सकते हैं, ये हो सकती है, ठीक। अब लेट सपोज मान लीजिए कि एग्रीगेट डिमांड जो है वो एग्रीगेट सप्लाई से कम हो जाए, ठीक, और डिमांड बढ़ ही नहीं रही है, तो इससे क्या होगा, पहली बात तो आय और रोजगार में कमी, क्योंकि जब डिमांड नहीं होगा तो उत्पादन नहीं होगा, उत्पादन में कमी। अब उत्पादन नहीं होगा तो आय और रोजगार में तो कमी होगा ही, क्योंकि कोई किसी को काम ही नहीं देगा। जो उत्पादन के साधन है, भूमि, उसका किराया कोई नहीं मिलेगा, जो पूंजी है कोई लेगा ही नहीं कि उसका इंटरेस्ट या लाभ कोई कमाए, तो कुछ नहीं होगा। उत्पादन में कमी, आय में कमी, कीमतों में कमी, वस्तुओं की जो कीमतें हैं उसमें कमी, कीमतों में गिरावट, इसके साथ साथ मंदी की स्थिति देखी जा सकती है। ये दो सिचुएशंस होती हैं जब एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई से ज्यादा हो जाए, ये असंतुलन, या एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई से कम हो जाए। और इसी को ठीक करने के लिए मौद्रिक नीति बनाई जाती है और राजकोषीय नीति बनाई जाती है। ये जो मौद्रिक नीति होती है वो बनाती है देश की केंद्रीय बैंक या सेंट्रल बैंक। ये जो राजकोषीय नीति होती है उसको बनाती है देश की सरकार। अब ये काम कैसा करते हैं, इस ये कैसे अभावी मांग और अत्यधिक मांग को ठीक करते हैं, इसका अलग सेशन डिटेल में हम देखेंगे। लेकिन इतना जरूर देख लीजिए कि मौद्रिक नीति राजकोषीय नीति की मैंने चर्चा भी कई बार की है। इसमें सेंट्रल बैंक अपने क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव टूल्स को लेकर मुद्रा मनी सप्लाई को कंट्रोल करता है, और यहां राजकोषीय नीति में सरकार अपने कर और सार्वजनिक व्यय को कम और ज्यादा करके मनी सप्लाई को कंट्रोल करती है, क्योंकि इन दोनों केस में ना मुद्रा की पूर्ति ही मेन रोल है। यहां एग्रीगेट डिमांड बढ़ रही है, इसका मतलब कि लोगों की आय खूब बढ़ रही है, लोगों के पास पैसा खूब है, उसको कंट्रोल कर दीजिए, ठीक हो जाएगा। यहाँ एग्रीगेट डिमांड घट रही है, इसका मतलब लोगों के पास income नहीं है, लोग डिमांड कम कर रहे हैं, लोगों की आय बढ़ा दीजिए, अपने आप सब ठीक हो जाएगा। तो मनी सप्लाई को घटाने बढ़ाने से ये चीजें ठीक होती हैं। तो मौद्रिक नीति और राजकोषीय नीति को ही बनाए बनाने से ये रोजगार की स्थितियां ठीक से बनी रहती हैं, पूर्ण रोजगार की स्थितियां, ठीक है। तो यही चीज हम देख रहे थे कि कैसे इसमें इक्विलिब्रियम देखा जाता है। तो आइए टेबल से समझते हैं कि कुल मांग अगर कुल पूर्ति से ज्यादा हो जाए तो क्या स्थिति होती है। इसको कहते हैं aggregate demand is greater than aggregate supply. तो यह वह स्थिति है जिसमें किए जाने वाले व्यय की मात्रा उत्पादन की मात्रा से अधिक हो जाए, यानी कि जो व्यय है आपका, जो कंजम्पशन का डिमांड है, वो आपके उत्पादन की मात्रा से क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए, इससे मात्रा अधिक हो जाए, यानी एग्रीगेट डिमांड आपकी ज्यादा हो जाए, सप्लाई कम हो। यह वह स्थिति है जिसमें किए जाने वाले व्यय की मात्रा उत्पादन की मात्रा से कम होती है। किससे कम होती है? मात्रा उत्पादन से कम होती है, ठीक, यानी aggregate demand is less than aggregate supply. Aggregate supply यहां ज्यादा होगा। इस दशा में वस्तुओं की मांग ज्यादा होने से स्टॉक का स्तर नीचे गिरेगा, ठीक है ना। डिमांड खूब होगी तो जो स्टॉक बना के रखा गया है फैक्ट्रीज में वो नीचे आएगा, जिससे कि पूर्ण रोजगार की स्थिति कायम रखा जा सके। इस दशा में वस्तुओं की बिक्री में कमी आती है, उत्पादकों के पास वस्तुओं का स्टॉक बेकार पड़ा रहता है और स्टॉक में वृद्धि होती रहती है। तो ये तो इंपॉर्टेंट चीजें समझ सकते हैं। उत्पादकों द्वारा स्टॉक को बढ़ाने के लिए उत्पादन अधिक मात्रा में किया जाता है ताकि हम ज्यादा उत्पादन करें और ज्यादा स्टॉक बढ़ाएं, लेकिन उत्पादन करना इतना पॉसिबल नहीं रहता। उत्पादकों द्वारा कम मात्रा में उत्पादन किया जाता है क्योंकि डिमांड ही नहीं रहता। अधिक मात्रा में उत्पादन करने से साधनों को रोजगार मिलता है, आय में वृद्धि होती है, लेकिन अगर पूर्ण रोजगार स्थापित हो गया तब आय में वृद्धि नहीं हो पाएगी, अतः उत्पादन में वृद्धि नहीं हो पाएगी। आय में थोड़ी बहुत वृद्धि हो सकती है कि चलो एक लेबर बोलेगा कि हम सौ में नहीं अब दो सौ में काम करेंगे, लेकिन उत्पादन में बाद में वृद्धि नहीं हो सकती है। जब तक हो सकती है तब तक उत्पादन बढ़ाया जा सकता है।
यहां उत्पादन में कमी करने से रोजगार में कमी आती है, उत्पादन में वृद्धि करने से एग्रीगेट सप्लाई कुल मांग के बराबर होने लगती है। तो अगर मान लीजिए पूर्ण रोजगार नहीं है और उसी समय एग्रीगेट डिमांड बढ़ गई, तब एग्रीगेट सप्लाई को बढ़ा बढ़ा के एग्रीगेट डिमांड के बराबर करने की कोशिश की जाती है। यहाँ क्या होता है, उत्पादन में कमी करने से कुल पूर्ति की मात्रा घटती है और धीरे धीरे कुल मांग के बराबर आके स्टैब्लिश होती है। लेकिन यहाँ क्या होता है, एक पॉइंट इसमें आप ऐड कर सकते हैं कि अगर पूर्ण रोजगार की स्थिति आ गई तब उत्पादन करना संभव नहीं होता और तब उस स्थिति में महंगाई और इस तरह की कंडीशंस, कालाबाजारी सब देखे जाने लगता है। तो ये वो डिफरेंस था, आप समझ सकते हैं कि अगर असंतुलन की स्थिति आ गई तो फिर अर्थव्यवस्था में क्या पोजीशन बनती है और उस समय अर्थव्यवस्था में एक डिसबैलेंस देखने के लिए मिलता है। तो बेसिकली आज के सेशन में हमको आय का, रोजगार का संतुलन का निर्धारण देखना था, यानी पूर्ण रोजगार की स्थिति के बारे में देखना था, किस अप्रोच से, एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई के बराबर होने वाले अप्रोच से। अगले सेशन में हम समझेंगे कि कैसे सेविंग और इन्वेस्टमेंट को बराबर करके पूर्ण रोजगार की स्थिति का निर्धारण किया जाता है। आई होप कि सेशन आपको समझ में आया होगा। इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। एक बात का ध्यान रखिए कि Magnet Brains की अपनी वेबसाइट भी है, magnetbrains.com। इस वेबसाइट पर आकर आप कक्षा 6 से 12 तक की किसी भी क्लास को सेलेक्ट कर सकते हैं और वहां उसके बाद मेरे साथ इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल और अर्थशास्त्र की पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है, इसमें कहीं कोई समस्या नहीं आने वाली है। क्रमबद्ध तरीके से वेबसाइट पर रखा गया है। आप एक एक वीडियोस को टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज पढ़ सकते हैं, जिसमें सभी टॉपिक के छोटे छोटे वीडियोस, चैप्टर के one shot revision, MCQs, NCERT solutions, सारी चीजें आपको वेबसाइट पर निःशुल्क प्रोवाइड करा दी जाती हैं। ठीक है, तो कक्षा 6 से 12वीं तक की सारी शिक्षा निःशुल्क है। बस आपको एक छोटा सा काम करना है कि Video को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। इस Video को भी लाइक करना मत भूलिए, शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले Video में अगले कंसेप्ट के साथ। तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, bye bye.